Hello friends, welcome back to another reaction video. तो दोस्तों, कैसी ठंड पड़ रही है आपके शहर में? हमारे यहाँ देहरादून में तो हीटर जलाने तक की नौबत आ चुकी है। अब तो बिना रूम हीटर के रहना मुश्किल हो गया है। तो आप लोग भी ज़रूर बताना कि आपकी सिटी में ठंड के क्या हालचाल है। और हाँ, गाजर का हलवा खाना शुरू किया या नहीं? मैं तो इस सीज़न में अभी तक तीन बार गाजर का हलवा खा चुकी हूँ। तो दोस्तों, आ गई हूँ मैं आप सबके साथ एक तड़कती भड़कती नई अपडेट लेके। तो जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि लास्ट वीक तो जनाब के सेट पे पिपिका मैडम नहीं दिखी। रीज़न बिहाइंड ये भी आप सबको पता ही है, जिस तरीके की न्यूज़ वायरल हो रही है, आप लोगों के काने तक भी खबर पहुंच ही गई होगी कि पिपिका मैडम को शूट में किस तरीके से इंसल्ट किया गया, जिस वजह से पिपिका मैडम लास्ट वीक में शूट में नहीं दिखाई गई थी। लेकिन इस बार भी जनाब के सेट से कुछ पिक्चर्स आई हैं और ये कंफर्म हुआ है कि इस वीक भी मैडम जनाब के शूट पे नहीं गई हैं। सो that means कि जितनी खबरें भी यहाँ हवा में उड़ रही थी, उन खबरों में कुछ ना कुछ सच्चाई ज़रूर है, इसीलिए पिपिका मैडम इस बार भी जनाब के शूट में नहीं गई। तो थंबनेल में आपने जो पिक्चर देखी है, उस पिक्चर में आप लोग बता सकते हो कि वो कौन है। वैसे it's obvious कि वो कौन होगा, तो वो है जनाब का इस बार का परफॉर्मेंस का आउटफिट। <laughs> तो लगता है जमील भाई ने इस बार आउटफिट ना डब्बा के नाप का सिल दिया है, इसीलिए जनाब पे वो आउटफिट बिल्कुल टेंट की तरह काम कर रहा है। कहाँ जनाब एकदम टाइट फिटिंग के कपड़े पहनने वाले और कहाँ जनाब ने टेंट जैसे कपड़े पहन लिए हैं, मतलब कुर्ता पैजामा। अभी तो मैडम उनके लिए कुर्ते पैजामे के इतने सारे पचासों सेट लाई थी। वैसे हर बार मैडम पचासों सेट लेके आती हैं, लेकिन जनाब पहनते हुए तो इतने सेट नज़र आते नहीं, पता नहीं कहाँ वो सेट चले जाते हैं। पर मैडम ने बोलते हुए यही कहा था, इनके पास पहले जो कुर्ते थे वो सब खराब हो गए। अरे ऐसे कौन से कपड़े, तुम कौन से थर्ड क्लास कपड़े लेते हो जो एक ही बार में पहन के खराब हो जाते हैं? ऐसे करके तो तुम बीच वाले भगवान कलेक्शन वाले अंकल जी की भी बेइज्जती करा रहे हो कि उनके यहाँ का जो फैब्रिक है वो इतना पुअर है कि वो एक दो वॉश में ही खराब हो जाता है। क्योंकि जनाब के कुर्ते के कपड़े आप वहीं से लेते हो और जो कुर्ते आपने सिलवाए हैं जनाब ने मुश्किल से एक आधी बार ही उन्हें पहना है, रिपीट भी नहीं पहना। तो कौन से कुर्ते हैं वो जो खराब भी हो गए हैं कि उसके बाद वापस से मैडम ने पचासों कुर्ते के कपड़े ला के जनाब के लिए रख लिए हैं। और लगता है उन्हीं कपड़ों के थान में से ये वाला कुर्ता पजामा सिला है जो जनाब ने इस बार अपने डांस परफॉर्मेंस में पहना है। वेल, मैंने सोचा चलो आप लोगों को भी बता दूं कि इस बार फिर से पिपिका मैडम आप लोगों को शूट में नहीं दिखेगी। देखो इसमें और किसी का अच्छा हो या ना हो, बट बेचारे रू बेबी का बहुत अच्छा हो गया, because पूरे शूट में सबको सिर्फ उन्हीं का कंसर्न रहता था कि जिस तरीके से उसे खिलौने की तरह ये लोग यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ लेके घूमते थे ना, वो देख के सबको बड़ा ऑकवर्ड लगता था कि क्या बच्चे का इन्होंने बिल्कुल ही कठपुतली बनाया हुआ है कि कहीं भी उठा के खिलौने की तरह उसे ले जाओ। ये भी नहीं सोचते कि बच्चे के लिए हाइजीन प्रॉब्लम हो सकती है, हाँ क्लाइमेट चेंज हो रहा है, शूट पे कितनी ज़्यादा बैक्टीरिया, वायरसेस, कितनी ज़्यादा मतलब छोटे बच्चे के लिए तो है ही ना, बड़े की इम्यूनिटी वीक नहीं होती तो वो लोग इन सब चीज़ों को झेल लेते हैं, पर बच्चों के लिए तो आउटडोर में हर जगह वायरस और बैक्टीरिया ही है, वो भी शूट जैसी जगह पे जो इतनी भीड़ भाड़ और मल्टीपल तरीके के क्रूज वगैरह से घिरा हुआ रहता है, वहाँ पे सोचो ये बच्चों को ले जाती थी। तो किसी के लिए अच्छा हुआ हो चाहे ना हुआ हो, पर बेबी रू के लिए अच्छा होगा कि चलो अब उनको अपनी मम्मी के साथ टंग के शूट पे नहीं जाना पड़ेगा। सो, इस बार मामला बहुत गंभीर नज़र आ रहा है, इसीलिए पिपिका मैडम बहुत उखड़ी उखड़ी भी नज़र आ रही हैं और जनाब के साथ इस बार उन्होंने वोटिंग अपील भी नहीं की। लास्ट टाइम तो वो लिटरली अपील करते हुए रोने ही लग गई थी, इतनी इमोशनल हो गई थी। तो शायद वो इमोशंस किस चीज़ के थे, मुझे लगता है वो मिक्स इमोशन थे, because उसी दौरान उनको डांट भी पड़ी थी और उसी दौरान वोट भी मांगने थे, तो वो मिक्स इमोशन थे, इसलिए पिपिका मैडम बहुत ही ज़्यादा उस समय पर भी स्लो नज़र आ रही थी। लेकिन लगता है कि इस बार तो वोटिंग अपील करने से ही पिपिका मैडम ने मना कर दिया कि भैया मैं क्यों वोटिंग अपील करूं, तुम्हारे शो वाली मेरी कोई इज्जत नहीं करते, मेरी कोई रिस्पेक्ट नहीं करते, मैं काहे को उनके शो का प्रमोशन करूं, तुम हो तो उसी शो के हिस्से। तो इस बार पिपिका मैडम का ना ही आठ नौ दिन हो गए, ना ही उनका कोई व्लॉग आया और ना ही उन्होंने इस बार बढ़ चढ़ के जनाब के लिए वोटिंग अपील की। तो लगता है कि टरा मैडम के साथ तो जो हुआ सो हुआ, शूट पे जो हुआ सो हुआ, बट यहाँ पे घर पे भी ना बहुत कुछ मामला गड़बड़ लग रहा है कि जनाब और मैडम के बीच में भी कुछ चीज़ें गड़बड़ चल रही हैं और नाराज़गी नाराज़गी नज़र भी आ रही है। वेल, देखो नाराज़गी मैडम तक ही है क्योंकि जनाब की परफॉर्मेंस तो उस दिन से बढ़िया आ गई है। That means कि जनाब जब मैम से लड़ लेते हैं, यानी कि मैडम जी से लड़ लेते होंगे, शायद तब उनकी परफॉर्मेंस ना और अच्छी तरह इन्हेंस होती है, इसीलिए वो तो बड़े ज़ोर शोर से परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन परेशान हो गई है यहाँ पे मैडम, वो भी घर में अकेली अकेली। ऊपर से एक और स्ट्रेंज चीज़ लगी कि आजकल इनकी जो अम्मी है उनकी चुम्मी चाटी ख़त्म हो गई है। नहीं नहीं, डब्बा से नहीं, डब्बा से तो होती रहती है, उसके बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बनाऊंगी, आप लोगों को बहुत मज़ा आएगा। लेकिन मैं यहाँ बात कर रही हूँ मैडम की। आपको याद होगा पहले तो हर छोटी बड़ी चीज़ में मैडम को गले लग के झप्पी पप्पी सब मिलती रहती थी, मतलब टाइम टू टाइम मिलती रहती थी। खासकर उन मौक़ों पे ज़रूर मिलती थी जिन मौक़ों पे पिपिका मैडम उनको कुछ गिफ्ट देती थी, सूट देती थी, गोल्ड देती थी, पप्पी और झप्पी तो फिक्स थी आते जाते हर टाइम। लेकिन जब से रू बेबी हुआ है, मतलब पिछले पाँच छः महीने की अगर हम बात करें तो पिछले पाँच छः महीने में जब से उनकी मम्मी आई है मुंबई, तब से पिपिका मैडम और इनकी अम्मी के बीच में भी काफ़ी दूरियां नज़र आ रही है। मतलब वो वाला लव नहीं नज़र आ रहा है, वो वाली पप्पियां और झप्पियां देखने को नहीं मिल रही हैं। जबकि अब तो अम्मी ने पप्पियों की लाइन लगा देनी थी, उन्होंने इतना बड़ा खानदान को चिराग जो दिया है, इतनी बड़ी खुशखबरी दी है, इतना प्यारा उन्हें बेबी दिया है, तो अब तो मुझे लगता था कि रोज़ उन्हें पप्पियाँ मिलनी चाहिए, रोज़ झप्पियाँ मिलनी चाहिए। लेकिन उस दिन से तो मुझे ऐसा लग रहा है कि डिस्टेंस और दूरियाँ और बढ़ गई हैं। जबकि अभी मैडम ने अम्मी को गोल्ड के टॉप्स भी दिए, इयररिंग्स गोल्ड नहीं सॉरी डायमंड था I think, diamond के इयररिंग्स भी दिए, उसके बाद भी पप्पी नहीं मिली।
और तो और सूट दिया उसके बाद भी पप्पी नहीं मिली, और डब्बा को तो हर चीज़ में पप्पी पप्पी पप्पी। तो भैया ये पप्पियों का सिलसिला ख़त्म होने का मतलब तो यही लग रहा है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो देखो चल रही है, जिसकी वजह से पप्पियां भी कम हो गई हैं और अब मैडम का शूट पे जाना भी कम हो गया है और मैडम का व्लॉग भी कम हो गया है। अब ऐसा ना हो कि अगर मैडम ने अपने आप को इनके व्लॉग से इनके कंटेंट से गोल कर दिया ना, तो जितनी भी मैडम की फ़ैन फॉलोइंग है, because maximum fan following madam की ही है, उनको ही ज़्यादा पसंद करते हैं और उन्हीं की वजह से इन सबको भी देखते हैं। और अगर ज़रा सा ऑडियंस को इस बात का भनक लग गया ना कि उनकी पिपिका मैडम के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है, वैसे ही अपने आप में बहुत बड़ा वर्ड हो गया, जोक सपाट, मतलब अगर उन्हें ये फील हो गया कि पिपिका मैडम बुरा लग गया है, पिपिका मैडम व्लॉग नहीं करने वाली है, पिपिका मैडम का ऐसा कुछ हो रहा है, तो पिपिका मैडम के जितने भी फैंस हैं ना वो टूट पड़ेंगे इन दोनों भाई बहन की जोड़ी में। फिर तो बेचारी डब्बा चाहे कंटेंट पे कंटेंट बना ले या जनाब फिर कितनी भी वोट अपील कर ले, लेकिन जनाब को वोट मिलेंगे तो मैडम के फेस पे ही मिलेंगे, मैडम की वजह से ही मिलेंगे। तो जनाब और किसी से देखो बना के रखो या ना रखो, देखो शो तो मुझे लगता है आप ही के कदमों पर नाच रहा है, आप ही के एंगल्स में नाच रहा है, because आप कैसी भी परफॉर्मेंस करो उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो हर चीज़ में वाह वाह ही करते हैं। आपकी चोट को इतना बड़ा करके आप दिखा देते हो, आपके एफर्ट्स इतने लेस होते हैं फिर भी उनको अच्छा खासा हाईलाइट मिल जाता है। वहीं पर अगर कंपेयर करें और कंटेस्टेंट का, उनमें से कुछ कंटेस्टेंट तो ऐसे भी हैं जो फोर्टी प्लस हैं, फोर्टी फाइव प्लस हैं, उसके बाद डेली सोप भी करके आते हैं और उसके बाद प्रैक्टिस भी करते हैं और उसके बाद अपनी चोट भटाकर रोना भी नहीं करते। तो सोचो उनके लिए कितना ज़्यादा नाइंसाफ़ी की बात है ये। तो देखो शो वाले नाराज़ हो या ना हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, वो तो आपके व्लॉग के बेस पर अच्छा प्रमोशन मिल रहा है चैनल को, बट अगर मैडम इनकी नाराज़ हो गई ना जनाब तो वोट गिर जाएंगे। तो जितनी जल्दी हो सके अपनी मैडम को मनाओ, थोड़ा उनको पैम्पर वैम्पर करो, आज जो हो जैसे हो उन्हीं की वजह से हो। और अगर वाकई में इन बातों में सच्चाई है कि उनके शूट पे इंसल्ट हुई है तो आप प्लीज़ जाके उनकी इंसल्ट को कवर अप तो करो कम से कम। आती भी तो आप ही के लिए थी, वरना आपके लिए ना आती तो आप इतने हाईलाइट ही ना होते। उन्होंने कम से कम चार पांच बार आपके लिए आई, आपको हाइप मिली, आप कवर हुए, मीडिया ने आपको कवर किया, भले ही बीवी को आप आपसे ज़्यादा किया हो, बट मिली तो हाइप बीवी की वजह से ही है। थोड़ा सा हू हल्ला जो आपके नाम का हुआ है वो उन्हीं की वजह से हुआ है, तो उनको इस तरीके से नाराज़ मत रहने दो, उनको थोड़ा सा मनाओ। आगे वोट के लिए मैडम की ही ज़रूरत पड़ने वाली है, आपके प्लीज़ प्लीज़ करने से कुछ नहीं होगा, थोड़ा मैडम के प्लीज़ प्लीज़ का जोर ही अलग होता है भैया, रॉ भी अलग है। तो ये था मेरा आज का एक रिएक्शन, I hope आप लोगों को पसंद आया होगा। और आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। देखो कुछ हो या ना हो, पिपिका मैडम कुछ हो या ना हो, बट इनकी फैमिली के लिए वो एक लकी चार्म है और इनकी फैमिली को फर्श से अर्श तक पहुंचाने वाली वही है। सो इसीलिए उनकी रिस्पेक्ट इस पूरी फैमिली की फॉरमोस्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, मैं यही बोलूँगी। और तो और हर घर में औरत की, बीवी की, बहू की फॉरमोस्ट प्रायोरिटी और इज्जत रिस्पेक्ट होनी चाहिए। सो यहीं पे आज का रिएक्शन एंड करते हैं। Thanks for watching EarthMom dehradun.